Hello everyone, Jai Hind. My name is Hamza Hasni and I welcome all of you to your channel Target with Alok. English literature का सिलेबस मैंने डिस्कस किया था फॉर TGT एंड PGT, ठीक है। और, अ, सिलेबस जब डिस्कस किया था तो लैंग्वेज एंड लिटरेचर दोनों का ही सिलेबस अच्छे से डिस्कस हो गया था। और लिटरेचर में मैंने आप लोगों को, अ, जनरास पढ़ाए थे, ठीक है, अ, कह लीजिए कि फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, ठीक। तो जिसने भी वो लेक्चर नहीं देखा है तो पहले वो लेक्चर देख ले, क्योंकि उसमें मैंने बहुत ही, अ, इनिशियल स्टेज से, बिल्कुल बिगिनिंग से चीज़ों को समझाया है और मैंने बताया कि TGT PGT का एग्जाम कैसे होगा, उसमें क्या पूछा जाएगा, किस तरह से आएगा, है ना, ये सारी चीज़ें डिस्कस किया है, सिलेबस वगैरह डिस्कस किया है। फिर लिटरेचर का कुछ पार्ट पढ़ाया भी है। अब हम लोग लैंग्वेज की बात करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ आपके सामने क्या है, लिखा हुआ है इंग्लिश लैंग्वेज। तो ये एरो बना करके क्यों दिया गया है, आप इसको समझिए। मैंने यहां पर सबसे पहले ये समझाने की कोशिश की है <clears throat> कि ये जो इंग्लिश है ये क्या है, लैंग्वेज। पढ़ने क्या जा रहे हैं हम, इंग्लिश, और इंग्लिश क्या है, लैंग्वेज है। देखिए जब हम इंग्लिश लैंग्वेज के पार्ट पर आते हैं तो हमें बहुत इनिशियल और बेसिक स्टेज से स्टार्ट करना होता है, जिसमें हर एक पॉइंट को समझना होता है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि जब हम लैंग्वेज की बात करते हैं तो लोग समझते हैं कि ये ग्रामर और लैंग्वेज एक ही चीज है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ध्यान से समझिए तो आपको समझ में आएगा कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, जैसे बहुत सारी दूसरी लैंग्वेजेस होती हैं। हिंदी है, चाइनीज है, जापानीज है, बहुत सारी अलग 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 लैंग्वेजेस हैं, ठीक है। तो लैंग्वेज की जो स्टडी होती है वो ग्रामर कहलाती है। ग्रामर क्या है, स्टडी ऑफ लैंग्वेज, ठीक है। अब हमसे जो एग्जाम में पूछा जाता है लैंग्वेज के, अ, जो लैंग्वेज के जो रूल्स होते हैं वो पूछा जाता है, यानी कि ग्रामर पूछी जाती है, लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग पूछी जाती है, लैंग्वेज की एक्यूरेसी पूछी जाती है कि हमें कितने अच्छे से पता है, ठीक है ना। तो ये ग्रामर हमें पढ़ना है जिससे हम लैंग्वेज को पूरी तरह से समझेंगे, ठीक है। अगर हम ये मान लेते हैं कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है तो हमें पहले लैंग्वेज क्या है ये जानना होगा। ग्रामर क्या है ये तो जान लिया कि लैंग्वेज की स्टडी को ग्रामर कहते हैं, लेकिन लैंग्वेज क्या चीज होती है इसको समझने के लिए हमें देखना होगा लैंग्वेज की डेफिनेशन। तो देखिए ये आपके सामने लैंग्वेज की डेफिनेशन है, लिखा है definition of language, a language is a medium of exchanging ideas. सबसे पहली चीज समझिए कि लैंग्वेज यानी कि भाषा जो है वो विचारों के, ठीक है, आइडियाज हो गए विचार, विचारों के आदान प्रदान का एक माध्यम है, मीडियम ऑफ एक्सचेंजिंग आइडियाज। मतलब अगर हमारे माइंड में कोई आइडिया आता है जो हम एक दूसरे से शेयर करना चाहते हैं, तो उसको शेयर करने के लिए हम किसे यूज करेंगे? लैंग्वेज को ही यूज करेंगे। बिना लैंग्वेज यूज करे हम आइडियाज को शेयर नहीं कर सकते, राइट, एक्सचेंज नहीं कर सकते। अब लैंग्वेज हमारी दो तरह की होती है, इट हैज टू टाइप्स, दो तरह की होती है। एक होती है वर्बल, वर्बल लैंग्वेज वो होती है जिसमें हम वर्ड्स का यूज करते हैं, ठीक है। तो वर्बल लैंग्वेज का डेवलपमेंट काफी बाद में हुआ, ठीक है। दूसरी होती है नॉन वर्बल, जिसमें हम वर्ड्स नहीं यूज करते बल्कि साइंस, इमेजेस, जेस्चर्स ये सब यूज करते हैं। साइंस मतलब किसी तरह के चिन्ह, निशान, जैसे हमने यहां पर टिक कर दिया तो हमें पता है इसका मतलब होता है राइट, अगर हमने यहां क्रॉस कर दिया तो इसका मतलब होता है रॉन्ग, ठीक है ना। या अगर कहीं पर एरो इस तरह से बना है तो हमें पता है आगे जाना है, राइट। तो ये साइन लैंग्वेजेस हैं। आ, <clears throat> इसी तरह इमेजेस की बात करें तो जैसे कोई पिक्चर हमारे सामने, कोई फोटो ऐसी है जिसमें कुछ बना हुआ तो हमें समझ में आ जाता है कि इससे क्या कम्युनिकेट किया जा रहा है। जैसे मान लीजिए कि कोई होर्डिंग है, होर्डिंग पर कुछ इस तरह का है, होर्डिंग मतलब बोर्ड समझ लीजिए है, और वहां पर ऐसे करके हॉर्न टाइप का बना हुआ है, ठीक है, और ऐसे लिखा लगा हुआ है, ठीक है। तो ये एक इमेज है और हमें इस इमेज से पता चल रहा है कि यहाँ हॉर्न नहीं बजाना है, राइट, हॉर्न नहीं यहां पर हम ब्लो कर सकते हैं। तो समझ में आ गया एक इमेज से, तो कम्युनिकेट हो गया, तो ये नॉन वर्बल लैंग्वेज है। जेस्चर मतलब हाथ पैर की लैंग्वेज जो होती है, हाव भाव किसी का, ठीक है। तो मान लीजिए अगर आपसे कोई ऐसे दूर से कहता है तो आप समझ जाते हैं ना कि वो बुला रहा है, राइट। या दूर से किसी ने पूछ लिया और कैसे, तो ऐसे मतलब मान लीजिए बोला भी नहीं उसने, या बोला तो आपने सुना भी नहीं, बस ऐसे उसने इशारा कर दिया, आपको समझ में आ गया। ये कई बार ऐसा होता है कि हम लोग कहीं ट्रैफिक सिग्नल्स पर रुकते हैं या फिर कहीं ऐसे रेस्टोरेंट के बाहर वगैरह हम लोग कभी निकलते हैं तो कोई आ, मांगने वाले लोग आते नहीं, ऐसे करके ऐसे करते हैं, वो मतलब बोलते नहीं है, बहुत सारे बोलते भी हैं, बहुत सारे बस ऐसे ऐसे कर देते हैं, तो हमें समझ में आ जाता है कि ये कहना चाह रहा है कि ये भूखा है, इसे कुछ चाहिए, राइट। तो ये जेस्चर्स हो गए, ठीक है। तो नॉन वर्बल लैंग्वेज बहुत शुरू से चली आ रही है, क्योंकि आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब ह्यूमन बीइंग ने बोलना भी नहीं स्टार्ट किया था तब वो कैसे कम्युनिकेट करते होंगे, तो वो ऐसे ही कम्युनिकेट करते होंगे कि वो किस, किसी ना किसी इशारे से करते होंगे, है ना, किसी को बुलाने के लिए ऐसे कर लेते होंगे या कुछ आ, मांगने के लिए ऐसे दिखा देते होंगे, राइट। तो ये जेस्चर लैंग्वेज है जो बहुत शुरू से चली आ रही है। इवन हमें ये भी मिलता है देखने को कि जो एंशिएंट सिविलाइजेशंस है उसमें लोग पत्थरों पर इमेजेस वगैरह बनाते थे, साइंस बनाते थे, जिससे कि दूसरे लोग कम्युनिकेट करते थे, समझ जाते थे कि ये ये मैसेज छोड़कर गए हैं हमारे लिए, राइट। तो ये हमारा बहुत शुरू से चला आ रहा है नॉन वर्बल। फिर जब ह्यूमन बीइंग ने बोलना शुरू किया होगा तो उन्होंने चीजों के नाम रखना शुरू किया होगा, फिर आपस में वर्ड्स का यूज करना शुरू किया होगा, तब हमारी वर्बल लैंग्वेज आई, ठीक है। और इसमें भी दो तरह की हुई, ओरल एंड रिटन। तो ऑब्वियसली पहले ओरल आई होगी, बाद में फिर उसी को उन्होंने लिखना सीखा। तो ये जो आपके सामने जितना कुछ है ये सब वर्बल लैंग्वेज में है, क्योंकि आप देख रहे हैं यहां पर मैंने वर्ड्स के यूज किए हुए हैं, ठीक है ना, और रिटन में है, और जब मैं इनको बोल रहा हूं तो ये ओरल में हो गया, ठीक है। तो वर्बल नॉन वर्बल दो तरह की लैंग्वेज है जिसमें हमको जो पढ़ना है वो है वर्बल, ठीक है। हमें वर्बल पर काम करना है, ऑब्वियसली नॉन वर्बल पर हम यहां इस क्लास में काम नहीं करेंगे। वर्बल लैंग्वेज से ही हमें क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने, तो हम इस पर ही काम करेंगे। हाँ, इसमें भी हमें रिटन पर काम करना है, ओरल पर हम इस क्लास में काम नहीं करेंगे, ठीक है। कहीं कहीं जरूरत पड़ने पर मैं बताता रहूंगा कि कौन से वर्ड को क्या प्रोनाउंस किया जाता है, क्योंकि आ, आपको आगे इंटरव्यू भी देना है, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा पहले से प्रिपेयर्ड होना चाहिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। लैंग्वेज क्या समझ में आ गया? विचारों के आदान प्रदान, ठीक है, विचार, विचारों के आदान प्रदान का माध्यम, मीडियम ऑफ एक्सचेंजिंग आइडिया। अब अगर हम इस डेफिनेशन को समझते हैं तो आपको ये लैडर, ये सीढ़ी समझना पड़ेगा कि हमने ये जाना कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, और जब लैंग्वेज की डेफिनेशन पढ़ा कि विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है, मीडियम ऑफ एक्सचेंजिंग आइडियाज है, तो एक बात और क्लियर हुई कि आइडिया क्लियर जब तक नहीं करेगा तब तक लैंग्वेज हम नहीं कह सकते। और जो हम ओरल लैंग्वेज की बात कर रहे हैं, जो ओरल क्या वर्बल कह लीजिए, वर्बल लैंग्वेज की बात करें तो वो तो वर्ड से बनती है, वर्ड से बनती है। तो वर्ड्स ऐसे होने चाहिए जो आइडिया को क्लियर कर दे, एक्सचेंज कर दे, ठीक है। और ध्यान दीजिए कि अगर मैं आपके सामने आता और मैं सिर्फ वर्ड्स बोलता, मैं कहता English, TGT, PGT, literature, language, तो कुछ समझ में आता नहीं आता। वर्ड्स तो मैं बोल रहा हूं ना, ऑब्वियसली मैं वर्बल लैंग्वेज का यूज कर रहा हूं, मैं वर्ड्स बोल रहा हूं, लेकिन मैं आप तक अपने आइडिया को नहीं पहुंचा पा रहा हूं। तो लैंग्वेज मेरी एक तरह से नहीं बन पा रही है वर्ड्स होने के बावजूद, राइट। तो लैंग्वेज कब बनेगी? जब मैं इन वर्ड्स को ग्रामेटिकली अरेंज करूंगा और फिर मैं आपको बोलकर या लिख करके बताऊंगा, ठीक है। तो देखा जाए जब तक मैं सेंटेंस नहीं बनाऊंगा तब तक मेरी लैंग्वेज क्लियर नहीं होगी, ठीक। तो इसका यह मतलब हुआ कि अगर हमें इंग्लिश लैंग्वेज को जानना है, क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज है, अगर लैंग्वेज को जानना है, किसी भी लैंग्वेज को जानना है, तो हमें उसके सेंटेंसेस को पहले जानना पड़ेगा, क्योंकि लैंग्वेज बनती ही है किससे? सेंटेंस से। तो जब सेंटेंस से बन रही है तो हमें पहले सेंटेंस को जानना है, पढ़ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सेंटेंस को जब पढ़ने की बारी आई तो सेंटेंस की डेफिनेशन हमें कुछ इस तरह से मिलती है। क्या? A sentence is a group of grammatically, देखिए ये डेफिनेशन बुकिश नहीं है, ये मैंने खुद लिखा है, तो हो सकता है इसमें कुछ एक्स्ट्रा वर्ड्स हैं, पर उनको समझना बहुत जरूरी है। मैंने लिखा है कि सेंटेंस एक ऐसा ग्रुप होता है ग्रामेटिकली अरेंज्ड वर्ड्स का। देखिए ये मैंने कॉमन डेफिनेशन से अगर देखा जाए तो मैंने सिर्फ ये दो वर्ड्स एक्स्ट्रा यहां पर जोड़ दिए, ग्रामेटिकली अरेंज्ड, है ना। वरना जनरली आपको जो डेफिनेशन मिलेगी वो क्या मिलेगी, a sentence is a group of words which makes a complete sense. लेकिन मैंने ये चीज जोड़ दिया कि ग्रामेटिकली अरेंज्ड। ध्यान दीजिएगा, मैं कह रहा हूं कि सेंटेंस ऐसे शब्दों का समूह है, ऐसे शब्दों का ग्रुप है जो ग्रामेटिकली अरेंज्ड हो, यानी ग्रामर के अकॉर्डिंग सही क्रम में हो, सही सीक्वेंस में हो, उन सबकी अपनी अपनी एक फिक्स्ड जगह हो, ठीक है। तो वो ग्रामेटिकली अरेंज्ड हो और फिर वो ग्रुप एक कंप्लीट सेंस दे, यानी एक ऐसा सेंस दे जिससे कम्युनिकेट हो जाए कुछ, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, अब देखिए I teach English language and literature. We find कि यहां पर एक दो तीन चार पांच छह सिक्स वर्ड्स हैं, right. We have six words in this sentence. अब इसमें छह वर्ड्स हैं, सिक्स वर्ड्स हैं, और सभी वर्ड अपनी अपनी पोजीशन पर हैं, यानी ग्रामेटिकली अरेंज्ड हैं, ठीक है ना, अपनी अपनी जगह पर हैं। अगर मैं इनकी जगह चेंज करूं और मैं कुछ ऐसा लिख दूं and teach I language English literature, तो कुछ सेंस आएगा क्या? ये नॉनसेंस हो जाएगा। और जब ये नॉनसेंस हो जाएगा तो ये सेंटेंस नहीं बनेगा ना। सेंटेंस तो तभी होगा जो मेक्स अ कंप्लीट सेंस, पूरा सेंस दे, राइट। तो सेंस नहीं देगा तो नॉनसेंस हो जाएगा, सेंटेंस नहीं होगा। तो दो बातें जरूरी हैं, ग्रुप ऐसा हो जिसमें वर्ड्स ग्रामेटिकली अरेंज्ड हो और वो पूरा सेंस दे। तो ग्रामेटिकली अरेंज्ड होना बहुत जरूरी है वर्ड्स का, ठीक है। इसी तरह से देखिए, ये तो एक सिंपल सेंटेंस हो गया। अब इंट्रोगेटिव में अपना अलग फॉर्मेट है, वहां पर अलग तरह से वर्ड्स अरेंज हैं। What do you think is the best for you, ठीक है। हर एक वर्ड अपनी अपनी जगह पर है, ठीक है। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे लिए बेस्ट क्या है? गिव मी योर बुक, आप देख रहे हैं यहां पर give me your book now, ये वर्ड्स अपने अलग ही हिसाब से अरेंज्ड है, यहां पर ये नहीं होना चाहिए, फुल स्टॉप होना चाहिए।
ओके, फिर व्हाट अ नाइस डे, कितना अच्छा दिन है, कितना सुहावना दिन है। तो हर एक सेंटेंस में अपने अलग ही तरह से वर्ड ग्रुप्स हैं जो कि अपने हिसाब से ग्रामेटिकली अरेंज्ड है। अभी मैं काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस नहीं पढ़ा रहा हूं। देखिए अभी जो मैं पढ़ा रहा हूं ना, वो मैं आपको सिर्फ एक बेस दे रहा हूं कि अगर आप समझना चाहें कि लैंग्वेज बेसिकली है क्या, तो ये पहले समझिए। पढ़ाई तो अभी चलेगी, ये तो सिर्फ एक इंट्रोडक्शन है कि भाई लैंग्वेज का मतलब है कि ऐसी चीज जिससे आइडियाज एक्सचेंज हो, और वर्बल लैंग्वेज जो होती है जिसमें वर्ड्स का यूज होता है उसमें आइडियाज तभी एक्सचेंज होंगे जब आप सेंटेंसेस बनाएंगे। तो इसका मतलब है लैंग्वेज सेंटेंस से बन रही है, तो हमें पता होना चाहिए कि सेंटेंस क्या होता है। तो सेंटेंस हमें पता चल गया कि ऐसे वर्ड्स जो ग्रामेटिकली अरेंज्ड हो उनका ग्रुप, ग्रुप सेंटेंस होता है, पूरा ग्रुप मिलकर सेंटेंस होता है और वो ग्रुप सेंस देता है, ठीक है ना। तो ये हमें पता चल गया। अब अगर हम इसको समझें, लैंग्वेज बनी सेंटेंस से, सेंटेंस बना किससे? यहां पर साफ-साफ दिख रहा है कि वर्ड्स का ग्रुप है, तो इसका मतलब सेंटेंस बन रहा है किससे? वर्ड से। देखिए हमारी लैडर और बढ़ गई। हमारी लैडर कहती है कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, लैंग्वेज बनती है सेंटेंस से, तो अगर लैंग्वेज सीखना है तो पहले सेंटेंस सीखिए, सेंटेंस बनते हैं वर्ड से, तो अगर सेंटेंस सीखना है तो पहले वर्ड सीखिए, और वर्ड बनते हैं लेटर से, तो अगर वर्ड सीखना है तो पहले लेटर सीखिए। अब बहुत से लोग कहेंगे कि सर हम यहां TGT PGT की तैयारी करने आए हैं, आप हमें क्या एबीसी पढ़ाएंगे? <laughs> हो सकता है ये बात माइंड में आए, और मैं कहता हूं कि जब आप TGT PGT जैसे एग्जाम की तैयारी करने जा रहे हैं, आप टीचर बनने जा रहे हैं और आप एक सब्जेक्ट में स्पेशलाइज्ड हैं, तो क्या यह जरूरी नहीं है कि आपको उस सब्जेक्ट की हर एक पॉइंट की नॉलेज होनी चाहिए? आप भाई एक कहा जा रहा है कि आप स्पेशलिस्ट हैं उस सब्जेक्ट के, तो स्पेशलिस्ट को तो नॉलेज होनी चाहिए ना हर एक पॉइंट की। तो हो सकता है कि आपको बहुत अच्छे से आता हो, क्या यही आपका लेटर क्या है एबीसी बहुत अच्छे से आता हो, लेकिन मैं क्यों रिस्क लूं, मैं तो हर एक पॉइंट को कवर कराऊंगा ना, कल को आप ना कह पाए ना कि सर ने ये चीज बताई नहीं थी, राइट। तो इसलिए मैं हर एक चीज लेकर चलूंगा एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है ना। तो लेटर से मैं लेकर के चलूंगा, और देखिए लेटर में जानने वाली क्या चीज है जो हो सकता है आप लोगों को पता भी हो और हो सकता है नहीं भी पता हो, तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए लेटर को लेकर अगर हम बात करें तो हमारे पास लेटर में एक अल्फाबेट जो होता है वो ए टू जेड होता है। बात को समझिए, अल्फाबेट को हम हिंदी में क्या कहते हैं? अगर आप ध्यान दें तो अल्फाबेट को हम हिंदी में कहते हैं वर्णमाला, ठीक है। और लेटर को हम हिंदी में क्या कहते हैं? अक्षर, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अक्षर कोई भी एक हो सकता है, ए हो सकता है, बी हो सकता है, सी हो सकता है, डी हो सकता है, A B C D E F G H, मतलब कोई भी एक हो सकता है, के एटसेट्रा, ठीक है, बात समझ में। लेकिन वर्णमाला अगर ध्यान दीजिए तो माला कैसे बनती है? कई सारे फूल या कई सारे मोती जब एक धागे में एक साथ पिरो दिए जाते हैं, बंद गांठ बन जाती, सारे एक साथ हैं, तभी वो माला बनती है। तो वर्णमाला भी ऐसे ही बनती है जब सारे लेटर्स एक साथ लिख दिए जाएँ एक सीक्वेंस में, यानी जब आप ए से जेड तक पूरा लेंगे तब वो एक अल्फाबेट होगा। एक अल्फाबेट मतलब ए टू जेड, ठीक है ना। और एक लेटर मतलब अल्फाबेट के अंदर का कोई भी एक ऑब्जेक्ट। तो कभी भी ये मत समझिएगा कि अल्फाबेट और लेटर एक ही चीज है। अल्फाबेट पूरी सीरीज एक, ठीक है। जैसे कोई सूट है तो एक सूट कैसे बनता है? एक सूट बनता है कि उसमें एक, एक पैंट्स होती हैं, ठीक है, a pair of pants, shirt होती है, कोट होता है, टाई होती है, तो वो पूरा एक सूट होता है। तो अल्फाबेट समझ लीजिए एक सूट है जब सब कुछ उसमें होगा, ठीक है। और उसके अंदर से एक ऑब्जेक्ट निकाल लीजिए टाई, तो वो समझ लीजिए लेटर हो गया, टाई लेटर है, शर्ट लेटर है, है ना, बेल्ट लेटर है, ट्राउजर्स हैं या पैंट्स हैं, वो लेटर है, ठीक है। तो कंप्लीट जब होगा तो अल्फाबेट, और उनके अंदर जो है एक एक सिंगल सिंगल वो लेटर्स हैं, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग मान लीजिए अगर मैं एक सेंटेंस लिखता हूं, let me write a sentence for you and I need some space, okay. तो अगर मैं एक सेंटेंस लिखता हूं, मैं लिखता हूं देयर आर फाइव, ध्यान दीजिएगा, there are five alphabets in India, मैंने इंडिया वर्ड लिखा और ध्यान दीजिए कि वन टू थ्री फोर फाइव, यहां पर फाइव कुछ है, क्या है अभी मैं नहीं बता रहा हूं, लेकिन सेंटेंस कह रहा है कि इंडिया वर्ड में फाइव अल्फाबेट्स हैं। तो क्या यह सेंटेंस सही है? बिल्कुल भी नहीं। यह सेंटेंस रॉन्ग हो गया क्योंकि इंडिया जब आपने लिखा तो इसमें फाइव अल्फाबेट्स नहीं है, इसमें फाइव लेटर्स हैं, फाइव लेटर्स हैं इसमें, अल्फाबेट्स नहीं है। ऐसा नहीं कि हम पांच बार ए टू जेड लिखेंगे तो इंडिया पढ़ा जाएगा, ऐसा नहीं है ना। तो इसमें फाइव लेटर्स हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंस है अल्फाबेट और लेटर्स का, और इसीलिए हम अल्फाबेट को प्लूरल में नहीं यूज करते हैं जनरली। प्लूरल में हम तब यूज करते हैं जब हमारा सेंस होता है कई लैंग्वेजेस की के अल्फाबेट्स का, ठीक है। जैसे मान लीजिए बच्चों की बुक आती है तो उसमें ए टू जेड भी होता है, आ से ज्ञा तक भी होता है, ठीक है। तो मान लीजिए दो हो गए तो फिर वो अल्फाबेट्स हो जाएंगे। या किसी के बारे में हमें बताना है कि उसने कई लैंग्वेजेस पढ़ी हैं तो हम कह सकते हैं ही नोज मैनी अल्फाबेट्स, ठीक है, या टू अल्फाबेट्स, दो लैंग्वेजेस जानता है, ठीक। तो इस सेंस में हम यूज करते हैं, अदरवाइज अल्फाबेट एक लैंग्वेज में एक ही अल्फाबेट होता है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। ओके, आई होप ये क्लियर है। अब इसकी बात करें तो देखिए, ये हो सकता है आपको पता हो, लेकिन मुझे भी बताना जरूरी है, I am not going to take any risk. बात ये हो रही है कि हमारे ये जो छब-, एक अल्फाबेट है उसमें छब्बीस लेटर्स होते हैं। इंग्लिश के एक अल्फाबेट में छब्बीस लेटर्स होते हैं, जिसमें से पांच वावल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, और बाकी के इक्कीस कॉन्सोनेंट्स होते हैं। आपका यहां पर लिखा हुआ है B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. तो ये जितने बचे हैं ये सब क्या हैं, कॉन्सोनेंट्स हैं, और ए ई आई ओ यू सिर्फ याद रखना है वो वावल्स हैं, ठीक है, पांच वावल्स। लेकिन ये भी एक बात जरूरी समझना है आपको कि ये जो छब्बीस लेटर्स हैं जिसमें पांच वावल्स और इक्कीस कॉन्सोनेंट्स हैं, फाइव वावल्स इक्कीस कॉन्सोनेंट्स हैं, ये छब्बीस लेटर्स चौवालीस साउंड्स क्रिएट करते हैं। कितने साउंड्स क्रिएट करते हैं? चौवालीस साउंड्स, ठीक है। हो सकता है कि रिटन एग्जाम में आपसे ये ना पूछा जाए, पॉसिबल है, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि इंटरव्यू में पूछ लिया जाए, राइट। तो हमें नॉलेज होनी चाहिए। तो छब्बीस लेटर्स चौवालीस साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं, जिसमें बीस साउंड्स वावल होते हैं और चौवालीस साउंड्स कॉन्सोनेंट होते हैं। ध्यान दीजिए कि ये इक्कीस कॉन्सोनेंट्स मिलकर सिर्फ चौवालीस ही साउंड्स बना पाते हैं, जबकि फाइव वॉवल्स अकेले ही बीस साउंड्स बना लेते हैं, ठीक है ना। तो ये साउंड्स होते हैं। अच्छा, साउंड्स को लेकर के आपको बता दूं कि डिक्शनरी अगर आप देखेंगे तो डिक्शनरी में जो भी अच्छी डिक्शनरी होती है उसमें पीछे फोनेटिक्स चार्ट होते हैं। फोनेटिक्स क्या होते हैं? सिंबल्स होते हैं, ठीक है ना। अ, जैसे मान लीजिए आपने कोई वर्ड देखा, ठीक है, तो उसमें सिंबल्स आपको आगे बने हुए दिखते हैं, कुछ इस तरह का उल्टा ई बना होगा या आई बना होगा इस तरह से, ठीक है, बी है तो बी बना होगा। कुछ सिंबल्स ऐसे होते हैं जो आपको समझ ही नहीं आते हैं, अजीब से होते हैं, ठीक है। तो वो, वो जो सिंबल्स हैं मैं वो पढ़ा नहीं रहा हूँ क्योंकि वो कोर्स नहीं है आपका, मैं आपको बता रहा हूँ आपकी नॉलेज के लिए। वो सिंबल्स फोनेटिक्स होते हैं, ठीक है, और उनको पढ़ने का बहुत आसान तरीका होता है, डिक्शनरी में पीछे वो लिखा होता है, वो चार्ट दिया होता है, वो बता दिया जाता है कि कौन सा सिंबल किस साउंड को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो वो आपको जानना होता है। उसमें जब आप देखेंगे तो भी आपको मिल जाएगा कि ये जो 20 वावल साउंड्स हैं और जो 24 कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं वो आपको उसमें मिलेंगे। उसमें डिप्थोंग भी मिलता है। डिप्थोंग क्या होते हैं? जब एक ही वर्ड में दो डबल वावल साउंड हो, यानी दो वावल साउंड मिल करके जब एक साउंड प्रोड्यूस करता है। जैसे मान लीजिए हमने कहा आइसक्रीम, तो आई जो हमने बोला तो इसमें आई, आ और ई आया, तो दो वावल साउंड्स हैं, तो इन्हें डिप्थोंग बोलते हैं, ठीक है। तो वो आपको डिक्शनरी में मिल जाएगा, that is no need to teach, okay, I don't need to teach that, okay. तो आपको समझ में आ गया ये क्या है, ओके। तो अब लेटर को लेकर हमने जब ये बात पढ़ ली तो हमें इतना तो समझ में आया कि लेटर और अल्फाबेट क्या है और इसमें वावल कॉन्सोनेंट्स क्या है। फिर इससे जब हम एक सीढ़ी ऊपर चढ़ेंगे तो हम आएँगे वर्ड्स पर। किस पर आएँगे भाई? वर्ड पर। वर्ड पर आप जैसे ही आएँगे तो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक वहाँ पर आ जाएगा। क्या है और क्यों है इसको पहले समझिए। देखिए वर्ड की अगर हम बात करें तो लगभग लगभग 30 लाख कॉमन यूज के वर्ड्स हैं इंग्लिश में, लगभग, नॉट एग्जैक्ट, राइट। तो लगभग 30 लाख कॉमन वर्ड्स हैं। And when we talk about the common words, I don't think even a single person is there in the world who, who has learned all the words, right? मतलब पूरी डिक्शनरी किसको याद होगी, सोचने वाली बात है ना। तो ये सारे वर्ड्स शायद ही किसी को याद हों, जनरली ऐसे लोग मिलते नहीं है कि जिनको पूरे याद होते हैं, ठीक है। पर इसमें इंपॉर्टेंट वर्ड्स लोगों को पता होते हैं और वो जरूरी है। अगर इंपॉर्टेंट वर्ड्स नहीं पता होंगे तो कैसे काम चलेगा, लैंग्वेज ही फिर नहीं आएगी। तो ये जो वर्ड है 30 लाख, हो सकता है ये सारे के सारे हम नहीं जानते हैं और हो सकता है क्या है, पर इन्हें कंट्रोल करना आना चाहिए। कैसे? जैसे कि एक प्रिंसिपल होते हैं किसी स्कूल में, ठीक है, और मान लीजिए उस स्कूल में 5000 स्टूडेंट्स हैं टोटल। तो अब 5000 स्टूडेंट्स को प्रिंसिपल हर एक स्टूडेंट को पर्सनली नहीं जानते होंगे, है ना, मतलब मुश्किल है कि हर एक स्टूडेंट को वो पर्सनली जाने।
पर ये हो सकता है कि वो हर एक स्टूडेंट को कंट्रोल कर लेते हैं। कैसे करते हैं? उन्होंने क्या किया होता है कि उन्होंने हर एक, अ, स्टूडेंट को उसकी एज वाइज, उसकी, अ, सेंस वाइज क्लासेस में डिवाइड किया होता है कि फर्स्ट क्लास में इतने स्टूडेंट्स, सेकंड में इतने, थर्ड में इतने, फोर्थ में इतने। तो स्टूडेंट्स क्लासेस वाइज डिवाइडेड होते हैं, ठीक है। और इसके अलावा क्लासेस में भी फिर सेक्शंस आ जाते हैं कि मान लीजिए फर्स्ट में बहुत सारे हैं तो उनको भी सेक्शंस में डिवाइड कर दें, है ना। तो वैसे ही हमें वर्ड्स के साथ करना होता है। हमारे लिए वर्ड की स्टडी करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, that is parts of speech, ठीक है। पार्ट्स ऑफ स्पीच का नाम पार्ट्स ऑफ स्पीच क्यों पड़ा, पहले तो ये बता दूँ। देखिए स्पीच जो है इसको आप सेंटेंस भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? सेंटेंस। और हम अभी-अभी पढ़ चुके हैं कि सेंटेंस बनता है वर्ड से। अगर सेंटेंस वर्ड से बन रहा है तो इसका मतलब यही हुआ कि वर्ड सेंटेंस के पार्ट्स हुए। वर्ड्स क्या हुए? सेंटेंस के पार्ट्स हुए। और सेंटेंस के पार्ट्स हम पढ़ने जा रहे हैं, parts of speech, parts of sentence यानी कि वर्ड्स हम पढ़ने जा रहे हैं। तो वर्ड की जब आप क्लासिफिकेशन को पढ़ेंगे कि वर्ड को किन किन क्लासेस में रखा गया है और उनकी क्या सेक्शंस बनाए गए हैं, उसी स्टडी को हम पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं, राइट। तो वर्ड की स्टडी के लिए हमारा टॉपिक क्या आ जाता है? Parts of speech. Parts of speech को मैं आप लोगों को डायरेक्टली पढ़ाता हूं लिख करके, तो आई होप ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखिए अभी जो मैं बात करूंगा वो पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात नहीं करूंगा, बल्कि सिर्फ introduction to parts of speech की बात करूंगा। किसकी बात करूंगा भाई? तो मैं बात कर रहा हूं आपसे इंट्रोडक्शन टू पार्ट्स ऑफ। होता क्या है कि अगर आप कहीं किसी के घर में गए तो ऐसा तो नहीं होता कि वो अगर आपको अपने फैमिली मेंबर्स से मिला रहा है तो उनकी पूरी जीवनी, पूरी बायोग्राफी बताने लगे। भाई आप पहली बार अगर जाएंगे तो वो बताएगा ये मेरे पिताजी हैं, ये मेरी माताजी हैं, ये मेरा भाई है, बहन है। ये थोड़ी कहेंगे कि ये मेरे पिताजी हैं, इनका जन्म 1955 में हुआ, फिर उसके बाद इन्होंने यहाँ यहाँ से, अ, एजुकेशन प्राप्त किया, फिर उन्होंने ये काम किया, फिर ऐसा ऐसा किया। ऐसा तो कोई नहीं करता ना। तो शुरू शुरू में क्या होता है, सिर्फ इंट्रोडक्शन मिलता है। तो अभी शुरू शुरू में आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन मिल रहा है, राइट। फिर धीरे धीरे जब आप इंग्लिश से जान पहचान बढ़ाएंगे तो फिर आप डेप्थ, इसकी डेप्थ में भी जाएंगे। हम्म, तो introduction to parts of speech की अगर बात करें तो मैंने बताया ये जो 30 लाख वर्ड्स हैं इनको क्लासिफाई किया गया है। तो ये जो इनका क्लासिफिकेशन है ये किसमें है, कैसे है, देखा जाए तो सबसे पहला क्लासिफिकेशन इनका होता है नाउन में। किसमें होता है भाई? नाउन में। यानी ये 30 लाख वर्ड्स में कई सारे वर्ड्स आपको नाउन की कैटेगरी में रखने होते हैं। तो कौन से वर्ड्स आप नाउन की कैटेगरी में रखते हैं? डेफिनेशन बहुत सी मिलेगी नाउन की, मैं एकदम सिंपल सी डेफिनेशन देता हूं और मैं कहता हूं नाउन इज नेम, नाउन नाम है, दैट्स इट, सिंपल। भाई जितनी भी चीजें इस पूरे ब्रह्मांड, पूरे यूनिवर्स में एग्जिस्ट करती हैं, पूरे ब्रह्मांड में एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है, उन सबको हमने कोई ना कोई नाम दिया है। अब ये चीज है, इसको भी नाम दे दिया है डिजिटल मार्कर या डिजिटल पेन, राइट। ये है, इसको नाम दे दिया गया है digital board, smart board, right. या कोई भी ऑब्जेक्ट ले लीजिए, ये जो मैंने यहां लगा रखा है इसको नाम दिया है माइक, जो मैंने पहन रखा है इसको नाम दिया गया है शर्ट, राइट। तो हर एक चीज को हमने नाम दिया गया दिया है, ठीक है, ह्यूमन बीइंग ने नाम दिया है। क्यों दिया है? ताकि उसके बारे में बात कर सकें। भाई अगर हर एक चीज का एक ही नाम होता तो कैसे बात कर पाते हैं? हर एक चीज का नाम मान लीजिए पेन होता तो कैसे कहते हैं? मान लीजिए मुझे आपसे बुक चाहिए, मैं, मुझे, मैंने बुक का नाम ही नहीं रखा, मैं उसको भी कह रहा हूँ गिव मी पेन, ए पेन, मुझे पेन दो। आपने पेन दिया, अरे पेन नहीं पेन दो, <laughs> मतलब कम्युनिकेशन पॉसिबल ही नहीं था ना। तो हर एक चीज को हमने नाम दिया है और वो नाम ही नाउन है। बहुत से लोग कहते हैं हर एक चीज नाउन है, एक्चुअली चीज नाउन नहीं होती है, उसका नाम नाउन होता है। जैसे कि मैं नाउन नहीं हूं, <laughs> मेरा नाम जो होगा वो नाउन होगा, ठीक है, हमजा, ये वर्ड नाउन होगा। या मैं जो क्रीचर हूं, मैन, वो वर्ड मैन, वर्ड नाउन होगा, ठीक है ना। तो ऐसी दूसरी चीजों के लिए भी है, ये चीज नाउन नहीं है, इसका नाम है डिजिटल मार्कर, ये वर्ड नाउन है, राइट। आ, इस पर मैं एक क्वेश्चन भी आपसे कर लेता हूं। <clears throat> आप इस बात को, मेरी इस बात को और अच्छे से समझेंगे इस क्वेश्चन से। तो एक क्वेश्चन पूछा गया था किसी इंटरव्यू में, शायद आपको पता हो। क्वेश्चन था कि अकबर सलीम, अकबर सलीम के पिता का क्या था? हिस्ट्री इतनी तो सभी को पता होगी कि अकबर और सलीम बाप बेटे थे। Akbar was father and Salim was son, है ना, इतना हम लोगों को पता है। तो क्वेश्चन ये था कि अकबर सलीम के पिता का क्या था?
आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाइए, मैं थोड़ा सा टाइम देता हूं आप लोगों को। हम्म, अकबर सलीम के पिता का क्या था, ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन से आप ये कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे। ओके, तो अब मैं बताता हूं। देखिए, आप कहेंगे अकबर तो खुद सलीम का पिता था, तो अकबर सलीम के पिता का क्या था ये कैसे बता दें? अकबर तो सलीम का पिता था, तो अकबर सलीम के पिता का क्या था, ये कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा है। लेकिन अगर आंसर सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो आंसर ये है कि अकबर सलीम के पिता का नाम था। क्वेश्चन क्या था? अकबर सलीम के पिता का क्या था? आंसर क्या है? अकबर सलीम के पिता का नाम था, राइट। तो अब इससे यह समझ में आया कि पर्सन अलग है और उसका नाम अलग है, राइट। भले ही हम नाम से उसको पहचानते हैं, हमारे माइंड में उसकी इमेज बनती है, लेकिन अगर हम लैंग्वेज के हिसाब से चलेंगे तो name is noun, not the thing और पर्सन इज नाउन, ठीक है ना। तो इसको याद रखिएगा। ओके, <clears throat> तो किसी भी चीज का नाम क्या है? नाउन है। <clears throat> फॉर एग्जाम्पल, आपने कहा मैन, आपने कहा वुमन, आपने कहा बॉय, गर्ल, आपने कहा बुक, आपने कहा कार, आपने कहा बस, आपने कहा टैक्सी, एटसेट्रा। इवन बहुत सारी ऐसी भी चीजें हैं जिनका एग्जिस्टेंस होता है लेकिन उन्हें हम फिजिकल अपीयरेंस उनकी नहीं देख पाते। जैसे कि हमारे इमोशंस हैं तो होते तो हैं लेकिन उनकी फिजिकल अपीयरेंस नहीं होती। हैप्पीनेस को हम देख नहीं पाते पर हमें पता है होती है, तो है अगर एग्जिस्ट करती है तो उसको भी हमने नाम दिया है, वो भी नाम नाउन है, ठीक है। इसी तरह से हमने कह दिया, आ, मान लीजिए गैसेस को हमने नाम दे दिया, गैस ही ले लीजिए, कई बार हम देख नहीं पाते हैं लेकिन होती तो है, एग्जिस्ट तो करती है, ठीक है। या बहुत सी चीजें इतनी छोटी होती हैं कि जिन्हें हम देख नहीं पाते हैं, जैसे बैक्टीरिया, ठीक है, सिंगुलर बैक्टीरियम होता है। तो हर एक चीज का नाम क्या है? नाउन है, ठीक। इसके कितने सेक्शंस हैं अभी उन पर हम बात नहीं करेंगे, अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो कितने तरह के वर्ड्स होते हैं अभी ये सिर्फ पता होना चाहिए। ओके, तो ये बात आई थिंक क्लियर है। अब एक बात और बताऊं, मान लीजिए कि कोई वर्ड आपके सामने आता है और उसको देखने के बाद, उसकी मीनिंग पता होने के बाद भी आप कंफ्यूज हैं कि वो नाउन है या नहीं है, तो क्या करेंगे? एक ट्रिक दे रहा हूं। अगर मान लीजिए किसी वर्ड को चेक करना हो, to check a noun, use it with my his, her etcetera, ठीक है, आप my, his, her, your etcetera के साथ रखकर देख लीजिए। अगर ये सेट हो जाए तो ये 100% नाउन ही है, और अगर ये सेट नहीं हो तो 100% नाउन नहीं है। जैसे अगर मैंने हैप्पीनेस वर्ड बोला, हैप्पीनेस की हिंदी क्या है? प्रसन्नता, ठीक है, हैप्पीनेस की हिंदी क्या है? प्रसन्नता। किसी को डाउट हुआ कि ये वर्ड नाउन नहीं है, रखकर देख लीजिए, माय हैप्पीनेस, मेरी प्रसन्नता, सेट हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। आप इस तरह का सेंटेंस बोलते हैं ना, मेरी प्रसन्नता उसे अच्छी नहीं लगती, फॉर एग्जाम्पल, तो मेरी प्रसन्नता आपने बोल दिया, सेट हो गया, इसका मतलब ये नाउन है, 100% नाउन है, नो डाउट। लेकिन आपने वर्ड लिया हैप्पी, अब हैप्पी की हिंदी क्या हुई? हैप्पी की हिंदी हुई प्रसन्न। क्या हुई? प्रसन्न। अब आप बोलेंगे मेरा प्रसन्न, सेट हो रहा है? नहीं हो रहा है। मेरा प्रसन्न उसे पसंद नहीं, ऐसा कुछ सेट हो रहा है? नहीं। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि आप मेरा प्रसन्न भाई आगे नाउन लगा दें तो सेट हो जाएगा, लेकिन ऐसे सिर्फ मेरा प्रसन्न नहीं सेट हो रहा है, राइट। तो जो भी वर्ड अकेले माय, हिज, हर, इन सब के साथ सेट हो जाए, आप समझ जाएँगे इजीली कि वो वर्ड नाउन ही है। अच्छा, यहां पर एक और आपको मजेदार बात बताऊं, बहुत मजेदार बात है, लोग ध्यान नहीं देते हैं कभी-कभी। वर्ब की अगर बात किया जाए, हालांकि वर्ब को मैं बहुत डेप्थ में पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी आपको एक छोटी सी बात बता रहा हूं। वर्ब की बात किया जाए, क्रिया की बात किया जाए, उसमें कई चीजें होती हैं, लेकिन हम सिर्फ एक्शन में आ जाते हैं, काम में, कार्य में। तो होता क्या है कि वर्ब सेंटेंस में अलग-अलग फॉर्म्स में आती है, अलग-अलग टेंस के अकॉर्डिंग, अलग-अलग, अ, सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए हिंदी में मैंने कह दिया मैं पढ़ाता हूं, तो पढ़ाने के साथ ता जुड़ा हुआ है, पढ़ाता, तो उसके लिए इंग्लिश में हो जाता है टीच। अगर यही वह पढ़ाता होता है तो टीचर्स हो जाता है, है ना, फॉर्म्स चेंज होती हैं। तो ये जो हिंदी में है ता, पढ़ाता, पढ़ा रहा, पढ़ा चुका, उसी हिसाब से इंग्लिश में भी फॉर्म्स चेंज होती हैं, ठीक है। लेकिन एक वर्ब ऐसी होती है जो ना नीने लगा होता है, जिसमें पढ़ाना, सोचना, बैठना, पढ़ना, लिखना, जिसके लिए इंग्लिश में जीरंड बनी है, ING form, going, coming, eating, singing, right. ध्यान देंगे अगर हिंदी में तो आप ऐसा बोलते हैं ना, मेरा पढ़ाना काम आ गया, तुम्हारा पढ़ना काम आ गया, उसका देर रात जाना उसके पिता को पसंद नहीं। तो आप देख रहे हैं मेरा, तुम्हारा, इसका, उसका, इसके साथ वर्ब की ना वाली फॉर्म सेट हो रही है। मेरा जाना, तुम्हारा सोचना, उसका पढ़ना, और कोई फॉर्म नहीं सेट होगी। मेरा जाता नहीं, मेरा जा रहा नहीं, मेरा जा चुका नहीं, ऐसा कुछ सेंस नहीं आ रहा है ना। लेकिन मेरा जाना सेट हो रहा है। तो माय के साथ जीरंड सेट हो रहा है, योर, हिज, हर, सबके साथ जीरंड सेट होगा। और अभी अभी आपके टीचर ने कहा है कि जो भी इसके साथ सेट हो जाए वो सब नाउन है, और जो इसके साथ सेट ना हो वो नाउन नहीं हो सकता। तो यहां तो एक वर्ब है जो इसके साथ सेट हो जा रही, तो आपको बता दूं कि यहां ये वर्ब नाउन हो जाती है। मेरा जाना, मेरा खाना, मेरा पढ़ना, उसका सोना, उसका, अ, रोना, राइट। तो इन सब जगह इंग्लिश में भी ये नाउन हो गई। My sleeping, my sleeping late is wrong, देर तक सोना गलत है, ठीक है। Her crying makes me sad, उसका रोना मुझे उदास कर देता है। तो यहां पर ये सब नाउन हो गए, ठीक है। और डेप्थ में आप आगे समझेंगे जब नॉलेज थोड़ा डीप होगी। तो नाउन को लेकर के बस अभी इतनी सी बात समझ लीजिए कि किसी भी चीज का नाम नाउन है, और इवन इनके साथ जो जो सेट हो गया वो सब कुछ नाउन है, ठीक है। तो अभी parts of speech, introduction to parts of speech को लेकर के मैंने इतना ही बताया। इसमें आगे भी बहुत कुछ है और मैं हर एक चीज को थोड़ा सा अलग अंदाज में बताऊंगा। जो आपने पढ़ा हुआ होगा इवन उसमें भी आपको बहुत कुछ नया मिलेगा, क्योंकि नॉलेज ब्रॉड ही नहीं होनी चाहिए, डीप भी होनी चाहिए, और ये सब बहुत डेप्थ में जाकर निकल पाता है। इतने आसान नहीं है कि हमने पढ़ लिया और ये सब बुक्स में लिखा हुआ तो मिलता ही नहीं है, ठीक है। ये बहुत एक्सपीरियंस से डेप्थ में जाकर के निकालना पड़ता है। तो एंड ऑब्वियसली मैं जितनी भी चीज़ें आपको पढ़ाऊंगा, भले ही आपका वो पढ़ा हुआ टॉपिक होगा, पर आपको उसमें कुछ ना कुछ नया ज़रूर मिलेगा, और वो आपके एग्जाम के लिए, आपकी, आपके आगे की लाइफ के लिए, इंग्लिश के प्रैक्टिकल यूसेज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफी है, चलता हूं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।